रात करीब एक वज़ेगा वक्त है और चूकि हम मैच जीत चुके हैं T20 वर्ल्ड कब जो है साथ रनों से भारत ने ये मैच जीता है वर्ल्ड कब जीता है दक्षिन अपरिका को हरा कर ये मैच जीता है उसके बाद लगातार बैक टू बैक सब की पृतिक्रियाएं आ रही है इ उसमें उन्होंने द्रापदी मुर्मु ने कहा है कि T20 विश्वकप जीतने के लिए टीम इंडिया को मेरी हारदिक बधाई, कभी ना हार मानने की भावना के साथ टीम ने कठिन परिस्तितियों का सामना किया और पूरे टॉर्नमेंट में उतकृष्ट कौशल का प्रदर्शन क किया, फाइनल मैच में ये आसाधरन जीत थी, शाबाश टीम इंडिया तुम पर हमें नाज है, ये राश्वपती द्रापदी मुर्मु ने ट्वीट करके बदाई दी है टीम इंडिया को, उसके बाद प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी ने एक वीडियो जो है, वो शेर किया है वीडियो प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी का जो वीडियो है, वो हम आपको दिखाते हैं, लेकिन उससे पहले बता देते हैं वीडियो के बारे में, वीडियो में प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी ने क्या बोला है, एक वीडियो में प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी ने क कहा कि Champions हमारी टीम शांदार अंदाज में टीट्विंटी विश्व कप लेकर आई है हमें भारति क्रिकेट टीम पर गर्व है उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद मोदी ने इस वीडियो में कहा है कि 140 करोड से अधिक भारति हमारे सभी क्रिकेटर्स के प्रदर्शन पर इस वक्त गर्व महसूस कर रहे हैं क्या कुछ का अप्रधानमंत्री मोदी ने देखिए टीम इंडिया को इस भग्व विजय के लिए सभी देश वासियों के तरफ से बहुत बहुत बढ़ाई आज 140 करोड देश वासी आपके इस शांदार प्रदर्शन के लिए गर्व अनुभव कर रहे हैं खेल के मैदान में आपने वर्ल कप जीता लेकिन हिंदुस्तान के हर गाउं गली महले में आपने कोटी कोटी देश वासियों का दिल जीत लिया और यह टूर्नामेंट एक विशेस कारण से भी याद रखी जाएगी इतने सारे देश इतनी सारी टीम है और एक भी मैच हारना नहीं यह छोटी उपलब्दी नहीं है आपने क्रिकेट जगत के हर महरती उनके हर बॉल को खेला और आपने शांदार विजय प्राप्त करते रहे एक के बाद एक विजय की स्परंपरा ने आपके हौसले को दुबलन कर दिया लेकिन इस पूरी टूर्नामेंट को भी रस्प्रत बना दिया रोचक बना दिया आपने शांदार विजय प्राप्त की है मेरी तरफ से मैं आपको बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं बहुत बहुत शुब कामनाई देता हूं रक्षामंतरी राजनाच सिंग ने भी ट्वीट किया है उसके साथ ही साथ जो उन्होंने ट्वीट किया उसमें उन्होंने तीन फोटो भी बोस की हैं जो की विनिंग मोमेंट की वो फोटो हैं रक्षामंतरी ने एक्सपर पोस्ट करके लिखा कि भारती क्रिकेट टीम की क्या अविश्वश निये जीत और उपलब्धी है भारती टीम ने टीट्विंटी वर्ल्ड कप फाइनल में दक्षिन अफरीका को हरा कर इतिहात रच दिया भारत के टीट्विंटी वर्ल्ड कप जीतने से पूरा देश खुष है इसके लिए भारती क्रिकेट टीम को बदाई अगला ट्वीट है कि इंड्री ग्रिष मंतरी अमिट शाह का उन्होंने भी एक्सपर पोस्ट किया है और वो किया लिखते हैं कि विश्व विजिएटा टीम को बदाई हमारे राश के लिए ग विपक्ष के नेता, कॉंग्रिस नेता राहूल गांधी, लोग सभा में नेता प्रतिपक्ष, उन्होंने भी टीम इंडिया की शांदार जीत पर बधाई देते हुए लिखा है, लिखा है कि विश्व कप की शांदार जीत और पूरे टॉर्नमेंट में शांदार प्रदर्शन क कमी खलेगी, यहां सूर्या की बात की है, उनका जो कैच आपने देखा, लास्ट ओवर में जो कैच उन्होंने शांदार कैच पकड़ा, वो कैच, कैप्टन रोहित को उन्होंने बधाई दी है, और रहूल द्रवेड को जो कोच है समय टीम इंडिया के उनको भी उन्होंने इसलावा टीम इंडिया की जीत पर उत्रप्रदेश के मुख्यमंत्री सीम योगियादित्यनास ने भी पोस्ट किया है, उन्होंने लिखा है कि अजे भारत, भारतवासियों को हारतिक बधाई, विश्व विजेता भारतिक रिकेट टीम का आभिनंदन जाय हिन, इसके बाद कॉंग्रिस के नेता और कॉंग्रिस के समराश्य अध्यक्ष है, मलेकर जुन खडगे, उन्होंने भी एक्सपर पोस्ट करके टीम इंडिया को जीत की बधाई दी है, लिखा कि रोमान चक फाइनल में टीम इंडिया ने 17 साल बाद T20 वर्ल्ड कप जीता, खडगे आगे का हमेशा जश्न मनाया जाएगा और उन्हें संजोया जाएगा, हम भविश्य के मैचों में आपका समर्थन और सावर्दन करना जारी रखने के लिए तत पर हैं, कॉंग्रिस नेता प्रियंका गांधी का भी ट्वीट आया है, वो लिखती है कि शांदा टीम इंडिया भारत के फाइनल मैच में भारत ने साउथ अफ्रीका को साथ रनों से हरा कर ट्रॉफी अपने नाम कर ली, हम चैंपियन हो गए हैं, अस पूरी वीडियो पर आपकी क्या राया है, बड़े बड़े नेताओं की राश्रुपति प्रथान मंत्री सब की जो रियाक्शन है वो आपने सेक्शन में बता सकते हैं, कामरे के पीछे मेरे साथ ही जतिन है, मेरे नाम विगास वर्मा है, देखते रहे हैं लेलन टॉप, शुक्रिया